असलाम अलेकों मैं हूँ आपका होस्ट और आप देख रहे हैं अफरीदी पाप यूटीब चैनल उमीद करता हूँ कि आप लोग खेरते होंगे आज एक नीव इडियो के साथ हादरू आज की वाड़ी में आप लोगो बताओंगा कि यूनिवस्टी आफ पिशावर जो के पि से स्पेशालिटीज और डिपार्टमेंट और फिकल्टी में एडिमेशन शुरू हो चाहे हैं तो यहां से आप लोग इसका लिस्ट देख सकते हैं सबसे पहले हैं मसें फेल की लिए जोके रिशर्च बेस्ट प्रोग्राम है यहां पे बहुत नी चिमिकल साइंसे जिग्रा और इसके बाद जवालोगी स्टेटेस्टेक और यहां पे आप लोग इसको देख सकते हैं फिर इसके बाद जो MS कोर्स बेस्ट है वो भी आप लोग देख सकते हैं तो यहां से उनिवर्सटी अफ पिशावर के जो की फीचर है यानि कौन कौन से सहुलियात यहां पे है तो आप लोग इसको भी पड़ सकते हैं, हस्तल वागना की सुलियात और जो के स्पोर्स फासिलिटी एविर्टेंग इस अविलेबल दियर, और यहां पे स्कॉलर्शिप भी आप लोग के लिए हेल, आप लोग इसे भी फाइदा उटा सकते हैं, यहां पे सबसे पहले हैं, चाइन M.S.A. Fund Scholarship, second number पे C.M. Educational Endowment Fund Scholarship की पिके, आवर थर्ड नमबर जो है, वो है, National Endowment Scholarship for Talent, N.S.T. यहां यहां पे बताते हैं, कि अगर आप को फर्दर डिटेल देखना चाहते हैं, तो आप लोगो ने अनलाइन इस वेबसाइड पर जाना है, यू और आप लोगो ने एप्लिक केशन फार्म को आप लोगों ने UBL United Bank Limited University of Pichard में जो campus है, जो कापीशाप बाजार के सामने है, तो आप लोगों ने वहां से फार्म लेना है, और फार्म जो है, वो 10th February से लेकर 22 February तक आप लोगों को वहां पे available होगा, तो आप लोगों वहां से United Bank से वहां पे फार्म होगा, आप लोग उनसे वसूद कर सकते हैं, और फार्म का जो अपना फी है, वो भी आप लोग वहां पे submit कर सकते हैं, तो चलते हैं इसके website पे उनिवस्टी के आप लोगों ने feature देख सकते हैं, मैंने यहां पे admission पे click किया है, और admission में मैंने यहां पे higher education study, आप लोग जब इस पे click करेंगे तो यहां से application form for prospects MFL PhD program, यहां पे आप लोगों ने fee and expenses को देखना अगर चाहते हो, तो यहां से आप लोग fee को भी देख सकते हैं, यहां से आप लोग देख सकते हैं, common for all program, यह fees जो है, यह सब program के लिए common है, आप लोगों ने इसको देना पड़ेगा, और पिर इसके बाद यहां से जो fee for field trip, यहां पे हर एक field के लिए, अलग-अलग fee जो है, वो show किया गया है, तो यहां पे आप लोगों ने देखना है, यहां पे सबसे पे जो fee for field trip है, three days and up to more than three days, यहां पे security caution मनी है, पर hostel fee जो है, वो भी आप लोग देख सकते हैं, और इसके बाद fee structure for foreign student, वो भी आप लोग देख सकते हैं, तो यहां से आप लोगोंने fee structure वागरा को detail भी देना है, और पिर इसके बाद आप लोगोंने apply करना है, फाम लेना है, और administration block में आप लोगोंने पिर इसको जमा करना है, पिर आप लोगों को minute test वागरा को भी आप लोगोंने, इन से पूछ और डीटेल देख सकते हैं, तो यह थी आज की वीडियो उमीद करता हूँ कि वीडियो अच्छे लगी हो, शुकुर्या, थैंक यू, और थैंक्स फर वाचिंग